Hello and welcome to the IYF Education, an initiative taken by the Indian Youth Foundation.
तो गाइज आज हम पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 15, हमारा पर्यावरण। ठीक है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, एक्चुअली हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हम लोग जो है इसी इन्वायरमेंट में रहते हैं, तो हमें जानना चाहिए कि हमारा इन्वायरमेंट कैसा है और उसको हम किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं। पेपर में 5 मार्क्स के आसपास का आता है ये, और मोस्ट ऑफ द बच्चे इसको अटैम्प्ट कर ही लेते हैं, इसके जो भी क्वेश्चन आते हैं। बहुत ईजी चैप्टर है वैसे तो, बट ध्यान से पढ़ना और थोड़ा समझने की कोशिश करना कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, ये जस्ट चैप्टर नहीं है, थोड़ा रियलिटी भी इसमें मैं बताऊंगा कि आजकल जो रियलिटीज़ है वो क्या है। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो भाई, पर्यावरण क्या होता है? तो पर्यावरण जो है ना, पर्यावरण का मतलब है वे सभी चीज़ें, ठीक है, जो हमें घेरे रखती है, ठीक, चाहे उसमें जैविक हो या अजैविक। तो यहाँ दो टर्म आ गई, जैविक किसे कहते हैं, अजैविक किसे कहते हैं। तो जैविक वो होता है जैसे लिविंग थिंग्स, जैसे ह्यूमन बीइंग यानी मानव, ठीक है, पेड़ पौधे, जीव जंतु जो भी हैं, ये सारे जैविक में आ जाएंगे। जबकि अजैविक में क्या होगा, तापमान, वायु, मिट्टी, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें, तो दोनों चीज़ें मिला के कहीं पे भी जीवन पॉसिबल बनाते हैं तो वही क्या है, पर्यावरण कहलाता है। अब बात करें कि पारितंत्र क्या होता है, तो पारितंत्र होता है जैविक व अजैविक घटकों के पारस्परिक मेल से पारितंत्र बनता है। अब आप कहोगे कि क्या दोनों सेम होता है, कि मतलब पारितंत्र और पर्यावरण, तो मैं कहूँगा नहीं, दोनों अलग-अलग है। ठीक है, पर्यावरण मतलब वो वातावरण जहाँ पे रहता है जीव, ठीक है, लेकिन पारितंत्र मतलब एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर क्या होता है कि जैविक और अजैविक घटक एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं। ठीक है, समझ में आया? यानी कि भोजन के लिए या किसी अन्य चीज़ के लिए हम क्या करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं, तो वो क्या कहलाता है, पारितंत्र। यानी आप कह सकते हो पर्यावरण जो एक बड़ा शब्द है, ठीक है, जबकि पारितंत्र क्या है, उसी का एक भाग है। ठीक, अगर हम बात करें पारितंत्र की, तो यहाँ पे आप जैसे कि आप आगे वाली लाइन में देख सकते हो कि पारितंत्र के में क्या होता है कि एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। ठीक है, इसी से आहार श्रृंखला और आहार जाल बनते हैं, जो कि इस चैप्टर में हम आगे पढ़ेंगे। और लास्ट का पॉइंट है कि मनुष्य की गतिविधियों के कारण हमारे पर्यावरण में गिरावट आ रही है और समस्याएं उत्पन्न हो रही है। गाइस यहाँ पर आप दो इमेज देख रहे होगे, ठीक है, जो हमारे लेफ्ट साइड में जो इमेज है, ठीक है, वो है आज से 2-3 साल पुरानी फोटो यमुना नदी की, दिल्ली की। ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बर्फ है पूरी, लेकिन एक्चुअली ये बर्फ नहीं है, ये पता है क्या है, ये है जो झाग बनता है ना, वो है। ठीक है, तो ये देखो क्या हालत है, क्यों है, क्योंकि ये जो चीज़ है ना, ये है हमारे पॉल्यूशन की वजह से। जो भी इंडस्ट्रीज़ का या घर का जो वेस्ट मटेरियल होता है, सारा का सारा हम किसमें डाल रहे हैं? यमुना नदी में, जिसकी वजह से यमुना नदी की ऐसी हालत हो गई है। और ये जो राइट साइड में आपको इमेज दिख रही है, ठीक है, ये जो इमेज है ना, ये है आज की, यानी कि आप कह सकते हो जब भारत में आज लॉकडाउन के तीस चालीस दिन हो गए हैं उसकी, तो तीस चालीस दिन लॉकडाउन का मतलब क्या है कि सारी चीज़ें बंद हैं, इंडस्ट्रीज़ बंद हैं, ठीक है, और मतलब मैक्सिमम चीज़ें लोगों को घर में रहना पड़ रहा है। तो इसकी वजह से क्या है कि इन्वायरमेंट में आप देखोगे कि क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। वो जो नदी जिसको हर बार दिल्ली गवर्नमेंट या जो भी गवर्नमेंट दिल्ली में आती है वो हमेशा कहती थी हम साफ़ कर देंगे, साफ़ कर देंगे, बट वो आज तक साफ़ नहीं हुई। पर अब देखो जो तीस दिन से जो इंडस्ट्रीज़ बंद है उससे क्या हुआ, नदी अपने आप ही क्या हो गई, साफ़ हो गई। दूसरा एग्जाम्पल, अगर ये वीडियो आप आजकल में देख रहे हो तो अगर आसमान को आप देखो तो आपको आसमान नीला नज़र आएगा शहरों में, दिल्ली में, जबकि ये बहुत रेयर सी चीज़ हो गई थी दिल्ली के अंदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉल्यूशन इतना है, धुआँ है, डस्ट है, बहुत सारे पॉल्यूशन है, ठीक है। लेकिन क्योंकि चालीस तीस दिन से लॉकडाउन, इसकी वजह से क्या है कि पूरा आसमान साफ नज़र आता है। और ये जो स्थिति है दिल्ली में लगभग लगभग बीस से तीस साल बाद देखने को मिली है, इतनी साफ, इतना साफ एनवायरनमेंट। तो सोच सकते हो आप कि कितना ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है हमारे किए हुए कार्यों का हमारे एनवायरनमेंट पे, ठीक है। तो ये देखो ये नीला आकाश दिख रहा है आपको, ठीक, एक इंडिया गेट वाली इमेज देखो, ये एक इमेज वो है जो पहले की है और एक वो है जो अब की है, जो इन्वायरमेंट साफ होने के बाद की। तो देखो कितना इम्पैक्ट आ रहा है इस चीज़ के ऊपर। चलिए आगे चलते हैं। अगर हम बात करें परितंत्र की तो परिभाषा तो मैंने बताई दी आपको, जैविक बता दिया, जीवित जीव होते हैं और अजैविक होते हैं, तापमान, वर्षा, वायु, मिट्टी, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो परितंत्र जो होता है वो बेसिकली दो प्रकार का होता है, ठीक। एक होता है प्राकृतिक पारितंत्र, यानी कि जो नेचुरली बना है, जैसे जंगल हो गया, सागर हो गया, झील हो गया, ठीक है। और एक होता है मानव निर्मित। मानव निर्मित मतलब जो हमने बनाया, ठीक है, जैसे खेत, ये जलाशय लोग बना लेते हैं, बगीचा, ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, मानव निर्मित। क्यों? क्योंकि इसका निर्माण कौन करता है, मनुष्य करता है। समझ में आया? या आपने देखा होगा बायोडाइवर्सिटी पार्क जो होती है, ठीक है, वहाँ पर क्या है, नए जीवों को ला के हम छोड़ देते हैं। जैसे गुजरात का हो गया तो वो भी किस में आ जाएगी, मानव निर्मित में आ जाएगी। जबकि जो नेचुरली जंगल बने हुए हैं, ठीक है, वो क्या होंगे, वो आपके प्राकृतिक पारितंत्र के अंदर आ जाएंगे। अगर हम बात करें शॉर्ट में समझने की कैसे क्या है, तो पारितंत्र में बेसिक दो चीज़ें होती हैं, जैविक और अजैविक। अजैविक ये हो गया और जैविक ये हो गया। अब जैविक में क्या होता है, अलग-अलग लेवल पे जीव होते हैं। एक होता है उत्पादक, उत्पादक मतलब प्लांट, यानी जो प्रोडक्शन करता है, उत्पादन करता है, ठीक है। उसके बाद होता है उपभोक्ता, यानी कि जो इसके ऊपर डिपेंड होता है, ठीक है। और अपघटक, अपघटक क्या होते हैं, अपघटक वो होते हैं जो क्या करते हैं, डिकम्पोज करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कोई भी चीज़ या कोई कुत्ता मर गया या कोई चीज़ पड़ी हुई है तो कुछ दिनों बाद क्या हो जाता है, वो अपने आप ही गायब हो जाती है। तो वो गायब नहीं होती बल्कि क्या होती है, अपमार्जक उसको क्या कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं, बैक्टीरिया या वायरसेस, ठीक है। उससे वो क्या होता है, नष्ट हो जाता है। अब हम बात करते हैं उपभोक्ता की। तो उपभोक्ता क्या है, बेसिकली चार हिस्से में बांटते हैं उसको हम। शाकाहारी, पता है ना आपको शाकाहारी किसे कहते हैं, जो बेसिकली क्या है, जो केवल पेड़ पेड़ पौधों के ऊपर डिपेंड हो, उसे हम क्या कहेंगे, शाकाहारी। मांसाहारी कौन होते हैं, जो मांस खाते हैं। शाकाहारी का एग्जाम्पल हो गया आपको बकरी, ठीक है। मांसाहारी का हो गया शेर। सर्वाहारी मतलब जो दोनों चीज़ें खाते हो, मांस भी और साग सब्जी भी, तो कौन है भाई, तो हम लोग हैं, ठीक है, जो कि सब कुछ खाते हैं। और परजीवी कौन होता है, तो परजीवी के बारे में मैंने चैप्टर सिक्स में भी बताया था आपको। परजीवी जो है वो होते हैं जो किसी और जीव के ऊपर डिपेंड होते हैं, उसकी बॉडी पर रहकर क्या करते हैं, अपना पोषण प्राप्त करते हैं। तो ये तो मैंने बता दिया अजैविक घटक क्या होते हैं, ठीक है। एक बार ये डेफिनेशन आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। जैविक घटक भी मैंने बता दिया, ठीक, तो ये भी कर लेना आप नोट डाउन। उत्पादक, उपभोक्ता, सबकी डेफिनेशन मैंने पहले बता दी, ये आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। अब घटक बताया मैंने कि जो मरे हुए जीव या पौधों को क्या करते हैं, सरल पदार्थों में विघटित कर देते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, अपघटक कहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली नोट डाउन के लिए या स्क्रीनशॉट ले लें या तो आप इसको नोट डाउन कर लें। अब बात करते हैं आहार श्रृंखला। आहार श्रृंखला क्या होती है, ये एक ऐसी श्रृंखला होती है जिसमें क्या होता है, हर एक जीव जो है एक दूसरे पर क्या होता है, भोजन के लिए डिपेंड रहता है। जैसे यहाँ पे एक आपको चित्र दिख रहा है, इसमें देख रहे हो कि घास को हिरन खाता है, ठीक है, और हिरन को कौन खा रहा है, शेर। तो यानी कि यहाँ पर क्या है कि हिरन जो है वो किस पर डिपेंड है, घास पे, ठीक है, और घास और हिरन पे कौन डिपेंड है, शेर। तो ये ये क्या हो गया आपका आहार श्रृंखला, ठीक है। अब बेसिकली क्या है कि एक तरह से कह सकते हो कि ऊर्जा जो है ना ये एक दूसरे को स्थानांतरित करते हैं, क्योंकि इसकी एनर्जी इसमें ट्रांसफर होगी, ठीक है, और इसकी एनर्जी इसमें ट्रांसफर होगी, ठीक है। तो ये जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन है इसी को हम क्या कहते हैं, पोषी स्तर कहते हैं। क्या कहते हैं, पोषी स्तर, ठीक। एक आहार श्रृंखला जो है उसमें क्या होता है, ऊर्जा जो है ना एक ही दिशा में स्थानांतरित होती है। यानी कि अगर मैं बात करूं एनर्जी की, तो एनर्जी यहाँ से इधर जाएगी और यहाँ से इधर जाएगी, ठीक है। ऐसे नहीं हो सकता कि यहाँ से इधर आए और यहाँ से फिर इधर जाए, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, जबकि ये सही है। तो हमेशा ध्यान रखना कि स्थानांतरण जो है वो केवल और केवल क्या होगा, एक ही दिशा में होगा, ठीक। अब बात करें कि एनर्जी ट्रांसफर कैसे होती है, तो फिर देखो जो सूरज की ऊर्जा है उसका केवल और केवल एक परसेंट ही पेड़ पे पड़ता है, ठीक है। अब उससे क्या होता है, यहाँ पे टेन परसेंट रूल लगता है। टेन परसेंट रूल क्या होता है, तो मान लो कि घास जो है, ठीक है, उसमें अगर हजार जूल एनर्जी है, ठीक है, तो हिरन के पास कितनी जाएगी, केवल और केवल दस परसेंट, यानी कि सौ जूल ऊर्जा जाएगी, ठीक है। और बाकी जो नाइन्टी परसेंट है वो क्या होगा, वो जैव क्रियाओं में वेस्ट हो जाती है, व्यर्थ हो जाती है, उपयोग कर ली जाती है। और जो शेर है उसके पास जाएगा केवल और केवल कितना, दस जूल। तो इसलिए आपने नोटिस करा होगा कि शेर को अधिक भोजन करने की आवश्यकता पड़ती है एज कंपेयर टू हिरन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेपर में कि उच्च पोषी स्तर के जीवों को अधिक भोजन की आवश्यकता क्यों होती है, तो आप उसमें लिखोगे क्योंकि नब्बे परसेंट वो जो दस परसेंट नियम है वो लागू होता है, जिसमें केवल और केवल दस परसेंट ऊर्जा ही अगले पोषी स्तर तक स्थानांतरित हो पाती है, जिस कारण क्या है उसे अधिक भोजन की आवश्यकता पड़ती है। समझ में आया? तो आप देख सकते हो कि एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि आहार श्रृंखला में तीन अथवा चार चरण ही क्यों होते हैं, तो आप कह सकते हो क्योंकि केवल और केवल दस परसेंट जाता है, इसका मतलब है ऊर्जा का बहुत कम मात्रा जो है वो आगे स्थानांतरित हो पाते हैं, इसीलिए क्या है आहार श्रृंखला समानतः तीन या चार ही चरण होते हैं, ठीक है। ये आपको एक ट्रायंगल जो दे रखा है पिरामिड टाइप में, ये वही समझाने के लिए, देखो एक हज़ार जूल है, इसका टेन परसेंट अगले लेवल पर ट्रांसफर हुआ तो सौ जूल हो गया, उसका और टेन परसेंट अगले पर ट्रांसफर हुआ तो दस जूल हो गया, और सबसे ऊपर जाते जाते वो कितना हो गया एक जूल। तो ऑब्वियस सी बात है जिसको सबसे कम मिला उसको ज़्यादा भोजन करने की आवश्यकता पड़ेगी, और इसको उससे कम और इसको उससे कम भोजन की और इसको सबसे कम भोजन की आवश्यकता पड़ेगी। अब बात करें जैव आवर्धन क्या होता है, भाई इसके लिए एक और वर्ड यूज होता है संवर्धन, ठीक है। तो अगर आवर्धन लिखा है चाहे संवर्धन लिखा है मतलब वही है। होता क्या है कि जैसे मान लो कोई केमिकल है, ठीक है, किसी जानवर के शरीर में है, तो अगर उसका उपभोग कोई और करता है तो वो हमेशा उसमें क्या होता है बढ़ता चला जाता है केमिकल, ठीक है। तो जैसे मान लो आप सब्जी लाते हो, देखा है बाजार में बड़ी सुंदर सुंदर सब्जियां मिलती है जो महंगी महंगी, वो क्या होती है वो इंजेक्शन लगी हुई होती हैं, उसकी वजह से क्या है कि वो जल्दी पक जाती है। या जैसे आम अगर हम अभी लेते हैं आउट ऑफ सीजन तो आपको क्या मिलेगी, वो दवाइयों से पकाई हुई आम मिलेगी। अब जब आप उसको खाते हो तो वो केमिकल आपकी बॉडी में जाता है और आपको नुकसान करता है। तो इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, जैव आवर्धन कहते हैं। और ये प्रोसेस सबसे ज़्यादा किस में होती है, ह्यूमन बींग्स में होती है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन बीइंग जो है सबसे टॉप पर आता है, ठीक। अब आहार जाल क्या होता है, तो भाई देखो जब आहार श्रृंखलाएं जो है ना आपस में जुड़ी हुई होती हैं, क्यों? क्योंकि देखो अगर सिर्फ हम एक ही उसको लें, जैसे अगर मैं मान लो इसकी बात करता हूँ ये यूं, तो ये हो गया आहार श्रृंखला, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ इसकी, तो ये भी हो गया आहार श्रृंखला और ये भी हो गया आपका आहार श्रृंखला। लेकिन क्या है कि आहार जाल मतलब क्या हो गया कि अगर मान लो कि इनमें से अगर मान लो कि कोई एक हट भी जाए तो भी क्या होगा, बाकी जो है किसी अन्य के ऊपर डिपेंड रहेगी। एग्जाम्पल के तौर पर खरगोश को अगर हम हटा दें, ठीक है, तो लोमड़ी क्या करेगा भाई, लोमड़ी जो है वो, या चील की बात करूं मैं तो चील को अगर खरगोश नहीं मिला, ठीक है, तो वो क्या करेगा, अपना जीवन चूहे और सांप से भी चला सकता है, ठीक है। तो यानी एक जीव जो है यहाँ पर एक से ज़्यादा के ऊपर क्या होती है, डिपेंड होती है। तो इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, आहार जाल कहते हैं।
पर्यावरण की समस्याएँ, तो भाई पर्यावरण की समस्याएँ क्या है, तो मैंने अभी समझाया था ना, हमारी गतिविधियाँ जो है हमारे पर्यावरण को कैसे प्रभावित करती है, तो मैंने अभी आपको दिखाया। तो यहाँ पर आप चार फोटोज़ देख सकते हो, ये चार फोटो आपको क्लियरली एक्सप्लेन करेंगे एक्चुअली होता क्या है। यही चार चीज़ें कि देखो, अगर हम चाहें तो हमारा एनवायरनमेंट जो है बहुत सुंदर बन सकता है, और अगर हम ही चाहें तो हमारा एनवायरनमेंट क्या हो सकता है, बहुत ज़्यादा दूषित हो सकता है, और जिसका इम्पैक्ट भी हमारे ऊपर ही पड़ने वाला है। और ये सबसे अच्छा मौका है आजकल का जो लॉकडाउन का समय समझने का कि हमारे वजह से एनवायरनमेंट कितना प्रदूषित होता है। क्योंकि आप देखो ना खुद ही कि कितने चेंजेस आ रहे हैं एनवायरनमेंट में। क्यों? क्योंकि सारी दुनिया या देश जो है वो क्या है, बंद पड़ी हुई है, कोई भी इंडस्ट्रियल फंक्शन नहीं हो रहा है, तो इसकी वजह से पॉल्यूशन बिल्कुल भी नहीं हो रहा। तो आप देखो कि एनवायरनमेंट में या नदियों को साफ़ करने में, किसी भी चीज़ को साफ़ करने में हमें कुछ खर्च ही नहीं करना पड़ रहा, अपने आप ही वो रिकवर हो रही है, ठीक है। वो इसलिए हो रही है क्योंकि क्या है कि हम पॉल्यूशन नहीं फैला रहे हैं। समझ में आया? अगर हम बात करते हैं ओजोन परत की, ठीक है, तो ओजोन परत क्या है, तो पृथ्वी के ऊपर ना ये एक कंबल की तरह है, ठीक है, जो क्या करती है बेसिकली सूरज से निकलती है पैराबैंगनी किरणें, उससे हमारी क्या करती है, रक्षा करती है। क्यों करती है, क्यों, क्या ये हमारे लिए ज़रूरी है? तो बिल्कुल भाई, क्योंकि अगर पैराबैंगनी किरणें नहीं होंगी तो अगर हमारी बॉडी पर पड़ती है तो हमारी बॉडी पर त्वचा कैंसर हो सकता है, हमें मोतियाबिंद हो सकता है, ठीक है, जो हमारी प्रतिरक्षा तंत्र है वो कमज़ोर हो जाएगी, ठीक, उसके अलावा पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे, तो ये सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो इसीलिए ओजोन क्या है हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। एक फन फैक्ट बता दूं आपको कि अगर आप ओजोन गैस के डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हो तो वो आपके लिए पॉइजनस हो सकता है, यानी जहरीला होता है वो, ठीक है। तो यानी वो एक ऐसा कंबल है जो दूर से तो हमारे लिए सुरक्षित है, पर पास आने पर हमारे लिए क्या है, खतरनाक है, ठीक। और ये पाई कहाँ जाती है, तो ये पाई जाती है समताप मंडल में। आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, अलग अलग वायुमंडल होता है, ठीक है, तो वो देख लेना। अब इसका निर्माण कैसे होता है, तो भाई देखो बेसिकली क्या है कि जो पैराबैंगनी किरणें हैं, ठीक है, वो क्या करती है, ओजोन से टकराती है, ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल्स और एक मॉलिक्यूल्स आपस में बनते हैं, तो ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल्स बनकर क्या बनाते हैं, ओजोन बनाते हैं, ठीक है। और बेसिकली ओजोन के अंदर क्या होता है कि O2 जो है ना, ठीक है, O2 में जो पैराबैंगनी किरणें वो कैटलिस्ट यानी कि उत्प्रेरक के रूप में काम करते हैं, जिससे क्या होता है O2 से ही क्या बन जाता है, O3 बन जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, ओजोन कहते हैं। अब ओजोन परत का ह्रास कैसे हो रहा है, तो बेसिकली क्या है कि 1985 में जब एक रिसर्च की गई तो वहाँ पता लगा कि देखो ओजोन परत के अंदर ना एक बहुत बड़ा छेद हो गया है, और ये जो छेद है ये क्या है, ये बेसिकली अंटार्कटिका के ऊपर हुआ है, तो इसको ओजोन छिद्र के नाम से जाना गया, ठीक है। और अभी रिसेंटली ये जो छेद है ये बंद हुआ है, ठीक, क्योंकि हमने क्या करा 1987 में, ठीक है, यूएनईपी की एक बैठक हुई जहाँ पर ये डिसाइड किया गया कि भाई 1986 का जो लेवल है उससे ज़्यादा हम क्या करेंगे, सीएफसी का उत्पादन नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसी प्रोटोकॉल को क्या नाम दिया गया, क्योटो प्रोटोकॉल नाम दिया गया। उसके अलावा आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई इसका जो गिरावट है यानी ये जो छेद है इसका कारण क्या है, ओजोन छिद्र का कारण क्या है, तो आप कह सकते हो इसका कारण क्या है, सीएफसी हो गया आपका, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसका उपयोग किसमें होता है, फ्रिज के अंदर होता है और जो अग्निशामक यानी कि जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है ना उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। और ये बेसिकली क्या है कि ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल्स, ओजोन के जो ओ थ्री का मॉलिक्यूल्स है उसको तोड़कर क्या कर देता है वो ओ टू में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि उसकी लेयर जो है वहाँ से कमज़ोर या छिद्र हो जाता है। अब बात करें कचरा प्रबंधन, तो देखो भाई आजकल अगर आप दिल्ली में रहते हो ना, तो अगर दिल्ली से आप आते हो गाजीपुर की तरफ से, ठीक है, तो उधर आप देखोगे बहुत ऊँचा सा पहाड़ देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। वो पहाड़ पता है किस चीज़ का है, कूड़े का। तो एक्चुअली में क्या है कि शहरों में कूड़ा निपटाना भी क्या है, बहुत बड़ी समस्या बन गई है, ठीक है, क्योंकि इतनी जगह नहीं होती कूड़ा को कैसे निपटाया जाए, तो वो धीरे धीरे इकट्ठा होता जा रहा है और कई मंजिला वो ऐसा लगेगा आपको कई मंजिला ऊँचा वो है वो पहाड़, लेकिन वो पहाड़ नहीं बल्कि क्या है कि वो एक कूड़े का वो है, कैसे तो कूड़े का पहाड़ है वो, ठीक है। अब कचरे को हम कैसे अलग करें, तो भाई देखो कचरे बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है जैव निम्नीकरणीय, जैसे आपने देखा है ना कूड़े के जो बॉक्स होते हैं जिसमें कूड़ा फेंकना होता है उसमें दो कलर होती है, एक ग्रीन होता है एक ब्लू होता है, ठीक है। तो ग्रीन कलर क्या होता है, उसमें होता है ऐसी चीज़ें जो सड़ जाए, नष्ट हो जाए, जैसे फल और सब्जी के छिलके, सूती कपड़ा, ठीक है, जूट, कागज, ठीक है। अजैव निम्नीकरणीय क्या होता है, जो ईजिली जो है वो नष्ट नहीं होते, ठीक है, जैसे प्लास्टिक हो गया, सीसा हो गया, रेडियो एक्टिव चीज़ें हो गई, ठीक है। तो इसीलिए क्या है कि दोनों को हमें सलाह दी जाती है अलग अलग रखने की भी, ठीक है। बात करें आगे तो भाई हम कैसे कैसे कर सकते हैं, तो पहला तो होता है जैव मात्रा संयंत्र, यानी कि वही जो हम पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हैं कि उसको हम क्या करें, जैव मात्रा में परिवर्तित करके खाद में परिवर्तित कर लें और उसका यूज़ कर लें खेतों में, ठीक है। दूसरा होता है सीवेज उपचार तंत्र, जिसे एसटीपी भी कहते हैं। अगर पेपर में एसटीपी पूछा जाए तो वो भी बता देना क्या होता है। तो यही होता है बेसिकली, नाली का पानी जो है ना उसको नदी में छोड़ने से पहले क्या करा जाए, उस पानी को साफ कर दिया जाए, तो इसे कहते हैं हम एसटीपी, ठीक है। दिल्ली में अभी बन रहा है एक एसटीपी। कूड़ा भराव क्षेत्र, यानी जो क्षेत्र नीचे है, गहरा है, उसमें क्या कर रहा है भाई, कूड़ा लगातार भरते जाओ, जिससे क्या वो क्षेत्र भी जो है ऊपर की ओर आ जाए, मतलब बराबर हो जाए, ठीक है। कंपोस्टिंग, कंपोस्टिंग मतलब कि जो जैविक कचरा है उसको गड्ढे में भर के रख दो और तीन चार महीने बाद निकाल लो तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, खाद में। पुनः चक्रण पता होगा कि भाई बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि उसको जैसे आप देखते हो ना बोतल, कांच की बोतल वगैरह वगैरह प्लास्टिक, उसको हम बेच देते हैं। क्यों बेचते हैं? क्योंकि वो क्या होता है, वो दोबारा रिसाइकिल करके उसको प्रयोग में लाया जाता है।
पुनः उपयोग, पुनः उपयोग मतलब ये तो इंडिया के अंदर बहुत होता है। आप देखा होगा आपके घर में हॉर्लिक्स या कोई भी चीज़ के डब्बा आता है तो मम्मी उसको मसाले के डब्बे के रूप में यूज़ कर लेती है। तो वो आजकल थोड़ा मॉडर्न हो गया तो हम लोग बाहर से ही ले आते हैं, पर पहले के जो लोग थे या अभी भी कुछ लोग हैं वो क्या करते हैं, वो वही जो चीज़ें आती है उसी के डब्बे को धोकर उसको पुनः प्रयोग करते हैं और हमें करना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए क्या है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है।
गाइस, ये हमारा इंडियन यूथ फाउंडेशन है जिसके द्वारा हम ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं। तो अगर आप भी इसमें अपना सहयोग देना चाहते हैं तो प्लीज़ दें तथा हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो करें, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर। So guys, thank you for listening. Please like, share and subscribe our channel.